राम राम भाई लोगों, आज की वीडियो में बात करने वाला है म्यूजिक प्रोडक्शन की प्रोसेस के बारे में। अब सबसे इंपॉर्टेंट जो मेरे ख्याल से वीडियो है वो आज की वीडियो, तो ये तो पूरी देखना। और ये वीडियो मुझे बनानी पड़ रही है क्योंकि बहुत सारे मैंने ऐसे कमेंट देखे अपने चैनल पे जिसको देख के मुझे लगा कि भाई जो भी भाई लोग हैं अपने नए नए सीख रहे हैं उनको पूरी प्रोसेस एक साथ किसी ने अभी तक बताई नहीं है, तो इसीलिए उनको पता नहीं है कब क्या करना है और इसी वजह से वो म्यूजिक नहीं बना पा रहे हैं। और इसी वजह से उनके दिमाग में ये निराशा भी आ जाती है कि भाई हम अच्छे म्यूजिक प्रोड्यूसर नहीं है। बल्कि बात भाई मेरे ये नहीं है, बात यह है कि एक प्रोसेस होती है जो कि पूरी पता चलेगी ना तब समझ में आएगा कि कैसे क्या करना है। लेकिन लोग क्या करते हैं, जैसे भाई लोग क्या कर रहे हैं कि आज इस चैनल पे कंप्रेशन की वीडियो देख ली, इधर ईक्यू की देख ली, इधर ये देख ली कि भाई इस के जैसे साउंड कैसे कराएं अपने वोकल को, इधर वो वीडियो देख ली, टुकड़ों में चीज़ें देख रहे हो लेकिन पूरी जो है ओवरऑल पिक्चर दिमाग में नहीं है, तो इस वजह से पूरा काम नहीं हो पा रहा। तो आज मैं वही ओवरऑल पिक्चर बताऊंगा कि सॉन्ग पूरा कैसे बनता है स्टार्ट टू फिनिश। खुद बनाना चाहो अपना म्यूजिक, लिरिक्स, सब कुछ, तो वो स्टार्ट टू फिनिश प्रोसेस क्या होता है, सबसे पहले वो ओवरऑल पिक्चर दिमाग में जाएगा ना भाई मेरे, तभी अपना म्यूजिक प्रोडक्शन जो है वो कर पाओगे, तभी उसको स्टेप बाय स्टेप समझ पाओगे और ये पता कर पाओगे कि पहले क्या करना है, उसके बाद क्या करना है, पहले कैसा दिखेगा, बाद में कैसा दिखेगा, पहले कैसा सुनाई देगा मेरा गाना, बाद में कैसा सुनाई देगा। क्योंकि सबको पता होगा मकान जो बनते हैं, बड़े बड़े हाउस बनते हैं, वो भाई डायरेक्ट बड़े बड़े नहीं बन जाते हैं, एक छोटी छोटी ईंट रखनी पड़ती है फिर जाके एक बड़ा मकान बनता है। वो बनने के बाद भी उसके लिपाई पुताई होती है, उसके बाद रंग होता है, फिर वो सुंदर दिखता है, फिर इंटीरियर होता है और सुंदर दिखता है। तो ये स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस है। लेकिन अगर कोई मकान मान लो बनना स्टार्ट हुआ, खड्डा ही खोदा हुआ है, तो वहां जाके देखोगे तो बड़ा बदसूरत दिखेगा, तो आप सोचोगे भाई ऐसे थोड़ी मकान बनता है, ये तो बड़ा बदसूरत है। लेकिन वो भी बहुत जरूरी है, वो बदसूरती भी बहुत जरूरी है उस खूबसूरती तक पहुंचने के लिए। लेकिन जो नए म्यूजिक प्रोड्यूसर आ रहे हैं उनको ये नहीं पता होता कि भाई प्रोसेस क्या है, पहले खड्डा खुदेगा, फिर नींव भरी जाएगी, फिर ईंटें रखी जाएगी, फिर मकान खड़ा होगा, फिर लिपाई पुताई रंगाई होगी, फिर अंदर इंटीरियर होगा। ये प्रोसेस उनको नहीं पता होती है। उनको दिमाग में क्या रहता है कि सीधा वो इंटीरियर होया हुआ जो मकान है ना, एकदम मस्त बना हुआ मकान, दिमाग में वो रहता है कि भाई सीधा वैसा ही दिखना चाहिए। और जब स्टार्ट करते हैं वो काम और वैसा नहीं दिखता तो वो निराश हो जाते हैं कि भाई हम तो अच्छे नहीं है। लेकिन हर किसी के साथ में होता है कि स्टार्ट में बेकार चीज़ बनती है, उसको पॉलिश कर कुरा के हम बनाते हैं अच्छी चीज़, और स्टार्ट से फिनिश पहुंचने में एक प्रोसेस को यूज़ लेना पड़ता है। तो भाई वो प्रोसेस आज समझो, क्योंकि वही मैं समझाने वाला हूँ। तो चलो स्टार्ट करते हैं। आज मैं बताऊंगा ताकि ये बहुत जरूरी वीडियो क्यों है, क्योंकि इस प्रोसेस को एक बार समझ जाओगे ना तो उसके हिसाब से अपनी जो भी प्रोसेस के जिस भी स्टेप में हो वहाँ पे थोड़ी बहुत परेशानी आती है तो वीडियो देख सकते हो, मेरी देख सकते हो, किसी और की देखने चाहो किसी और की भी देख सकते हो, मैं नहीं कहता मेरी देखो, किसी की भी देखो, लेकिन प्रोसेस समझ जाओ एक बार ताकि पता रहे कि कब क्या करना है और कब क्या देखना है, ठीक है। तो भाई स्टार्ट करते हैं गाना बनाने से, और मैं हिप हॉप सॉन्ग को ही बताना पसंद करूंगा क्योंकि मैं हिप हॉप सॉन्ग ज़्यादा बनाता हूँ, लेकिन स्ट्रक्चर और बाकी प्रोसेस हर एक गाने में सेम होती है, सेम टू सेम डिट्टो। तो भाई लोग सबसे पहली बात करते हैं कि गाने में सबसे पहले क्या होता है। कई लोग पूछते हैं कि साहब पहले लिरिक्स आती है या फिर पहले म्यूजिक आता है। तो देखो पहली बात तो ये बताऊं मैं, दोनों काम में से कोई भी काम पहले कर सकते हो, लिरिक्स पहले लिख सकते हो या म्यूजिक पहले बना सकते हो। लिरिक्स अगर लिखोगे तो अगर खुद सिंगर सॉन्ग राइटर हो, म्यूजिक प्रोड्यूसर हो, थोड़ा बहुत संगीत का नॉलेज रखते हो, तो कोई ना कोई मेलोडी दिमाग में आई होगी, लिरिक्स के साथ में कोई ना कोई मेलोडी जरूर दिमाग में आई होगी, तो उस मेलोडी को बेस बना के उसके ऊपर पूरा म्यूजिक ट्रैक बना सकते हो, ठीक है। स्टार्ट में मान लो कुछ दो लाइन ही है कि ऐसी दो लाइन गुनगुना रहे हो कि भाई हाँ इस ये लाइन मुझे अच्छी लगी, इस पर मैं गाना बनाता हूँ, तो वो लाइन कोरस की है या फिर रैप का वर्स है क्या है वो दिमाग में देखना पड़ेगा क्या है, उसके हिसाब से म्यूजिक बना सकते हो। ये तो हो गई पहली, यानी लिरिक्स पहले दिमाग में आ गई, म्यूजिक बाद में बनाया। अब दूसरी चीज़ क्या होगी, दूसरी चीज़ होगी कि भाई म्यूजिक जो है बैठे बैठे बना रहे थे तो कोई बीट वीट मस्त बना ली, अब सोचते हैं कि भाई इस पर कुछ लिखें, तो जैसी वो बीट बनाई है उसके हिसाब से उस पर फिर लिरिक्स लिखो। लेकिन बीट बनाने का भी भाई मेरे नियम होता है, एक स्ट्रक्चर होता है, उस स्ट्रक्चर के हिसाब से बनानी पड़ती है। बनाने को कुछ भी कैसे भी बना सकते हो, मकान की दीवार को ऐसे भी बनाया जा सकता है, लेकिन वो ज़्यादा दिन नहीं टिकेगी, ऐसे दीवार रहेगी गिर जाएगी। तो एक स्ट्रक्चर के हिसाब से काम करना पड़ता है, कुछ एक रूल्स के हिसाब से करना पड़ता है। हालांकि रूल तोड़ने के लिए बने होते हैं, लेकिन कुछ एक रूल ऐसे जो नॉर्मली सभी फॉलो करते हैं तो अपने को भी करने होते हैं। तो वो जो मैंने सॉन्ग स्ट्रक्चर पे वीडियो बनाई है वो देख लेना, तो उस स्ट्रक्चर के हिसाब से बीट बनाई हुई है तो उस पर लिरिक्स लिख सकते हो, जिसमें अपना कोरस आ गया, वर्स आ गया, ब्रिज आ गया, वॉटेवर, वो लिख लो आराम से ना, कोई दिक्कत नहीं है। तो भाई लोग ये हो गई प्रोसेस पहली स्टार्टिंग की, जो पूछते हैं ना लोग मेरे को कि भाई पहले गाना आएगा पहले बीट आएगी, कुछ भी आ सकता है, कोई नियम नहीं है, ठीक है। अब बात करते हैं कि जो नई बीट बना रहे हो है ना, नई बीट बना रहे हो, लिरिक्स लिख ली मान लो, नहीं लिखी, बीट बना रहे हो, तो उसकी प्रोसेस स्टार्ट टू फिनिश क्या होगी। तो भाई सबसे पहले जो है ना, सबसे पहले अपने दिमाग में ये होना चाहिए कि भाई मैं कौन सा गाना बनाना चाहता हूँ, कौन से जॉनर का गाना बनाना चाहता हूँ। अब भाई बोलोगे जॉनर क्या होता है? भाई जॉनर का मतलब होता है कि गानों की कैटेगरी होती है, जो गाना जैसा फील देता है उसके हिसाब से उनको कैटेगरी में बांट दिया गया है। जैसे हिप हॉप हो गया, पॉप हो गया, इंडी पॉप हो गया, और बाकी जो है ना डिवोशनल हो गया, और उसके अलावा जो अपना जो बोलते हैं लोकल जो हो गया ना वो म्यूजिक हो गया। अब इनका अंतर क्या है? इनका अंतर होता है स्पीड में, यानी गाड़ी जो है वो 140 की स्पीड पे चल रही है या फिर 100 की स्पीड पे चल रही है या फिर 80 की स्पीड पे चल रही है, उसके हिसाब से ही म्यूजिक की भी स्पीड होती है, जिसको हम बोलते हैं बीट्स पर मिनट। तो बीट्स पर मिनट के हिसाब से इनका मेन तो अंतर होता है, जो भी अलग-अलग जॉनर है म्यूजिक के, और दूसरा इनके ड्रम पैटर्न जो होते हैं उनका डिफरेंस होता है। तो ये दो चीज़ों का डिफरेंस होता है, वो जॉनर को डिसाइड करता है। अब कौन सा जॉनर कौन सा है ये समझने के लिए, क्योंकि ये चीज़ ऐसी है जो कि प्रैक्टिकली बताई नहीं जा सकती कि मैं यहाँ पर लिख के बता दूँ, कोई डेफिनेशन दे दूँ, कोई यूपीएससी के एग्जाम में क्वेश्चन नहीं करके आना तुमको, तुमको बनाना म्यूजिक मेरे भाइयों। तो तुमको करना क्या होगा, अगर कोई भी जॉनर समझना है ना तो उस जॉनर के गाने सुनो। जैसे तुमको लगता है कि भाई मुझे हिप हॉप म्यूजिक बनाना है, तो हिप हॉप के गाने सुनो खूब सारे, यूट्यूब पे, गाना पे, जियो सावन पे, स्पॉटिफाई पे, जहाँ भी सुनो खूब गाने सुनो, तो तुमको समझ में आ जाएगा कि भाई सब में एक चीज़ कॉमन है, यानी वो ड्रम पैटर्न जो है वो एक तरीके से कॉमन चल रहा है, वो एटो एट बेस एक तरीके से कॉमन चीज़ है, वो हाई हेट का पैटर्न एक तरीके से कॉमन है, ठीक है। और पॉप म्यूजिक सुनोगे तो उसमें भी तुमको पता आएगा कि भाई इसमें कॉर्ड्स ज़्यादा, अपन क्या कॉर्ड्स पे जोर ज़्यादा रखते हैं, पियानो ज़्यादा, गिटार पे ज़्यादा जोर, ड्रम जो है वो इतने इतने पंची और इतने फ्रंट में नहीं होते, ड्रम को थोड़ा सा सॉफ्ट रखा जाता है पॉप म्यूजिक में। हिप हॉप में ड्रम को बड़ा पंची एकदम ऐसे मतलब फोड़ के निकलता है ड्रम बाहर। तो ये फ़र्क होते हैं कुछ एक हर एक जॉनर में। अपने डिवोशनल म्यूजिक भजन वजन उसमें ढोलकी वोलकी अपन काम में लेते हैं, मजीरे काम में लेते हैं, ठीक है। बैकग्राउंड में जो है सॉफ्ट सिंथ काम में लेते हैं, पियानोज काम में लेते हैं, लीड्स काम में लेते हैं और उस तरीके से वो बनता है। और अपने लोकल भोजपुरी टाइप तो सुने होंगे ना, डुंग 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 किक के साथ में बड़ी ढोलक और वो मतलब मन में आए वैसा बना दो। तो ये चीज़ें अलग अलग जॉनर, कहाँ पे क्या बनाना चाहते हो सबसे पहले तो उन चीज़ों को सुनो, खूब सारे सुनो तो समझ में आएगा कि भाई ये चीज़ कैसे बनती है, इस चीज़ में क्या फ़र्क है। और अलग अलग जॉनर के नाम लिख के, जैसे मान लो तुमको ईडीएम, ईडीएम भी एक जॉनर बन गया, electronic dance music, hip hop हो गया, तो तुम लिखोगे हिप हॉप सॉन्ग्स, तो हज़ार सॉन्ग आ जाएंगे, सुनो सबको। फिर लिखो ईडीएम सॉन्ग्स, हज़ार सॉन्ग आ जाएंगे, सुनो। पॉप सॉन्ग लिखोगे, हज़ार सॉन्ग आ जाएंगे, सुनो। फिर देखो इनमें डिफरेंस क्या है, ड्रम बीट का, टेम्पो का, स्पीड का डिफरेंस होता है हर गाने में। तो भाई ये समझ में आ गया कि कौन सा बनाना है, कि मेरे को समझ में आ गया कि मुझे जो है ना हिप हॉप बनाना है, चलो बनाना है हिप हॉप। अब हिप हॉप को चालू कैसे करें, बैठ गए भाई साहब कंप्यूटर सॉफ्टवेयर लेके कि बहुत सारी वीडियो देख ली, अब क्या करूँ मैं, मुझे नया बनाना है मेरा, क्या करूँ मैं। तो उसके लिए मेरे भाई या तो अपने दिमाग में गुनगुनाओ कुछ भी, सीटी बजाओ ऐसे ही टाइम पास करते करते, हो सकता है सीटी बजाते बजाते कोई ऐसी चीज़ निकल के आ जाए जो बढ़िया एक बैंगर सॉन्ग बन जाए। वो नहीं आता तो क्या करेंगे, वो नहीं आता तो कोड्स से स्टार्ट कर सकते हो। सबसे पहले फर्स्ट ऑफ ऑल कोड से स्टार्ट करेंगे। कोड क्या होती है, तीन नोट का ग्रुप होता है कोड। कोड पे मैंने वीडियो बनाई, लिख दो कोड्स jeetu beats, यूट्यूब में जाकर सर्च करोगे chords Jeetu beats, how to make chords Jeetu beats आगे लिख देना, वीडियो मेरी आ जाएगी, तो वो सर्च करो, ठीक है। कोड्स बना ली। कोड्स से क्या होता है, कोड्स के रूल मैंने बताया, मैं ऐसे सिंपल से, अगर म्यूजिक थ्योरी नहीं भी आती तो भी बना लोगे आराम से। तो उसके हिसाब से फिर उसके हिसाब से की सेलेक्ट करनी पड़ेगी और उस की के हिसाब से फिर आगे सॉन्ग चलेगा। तो सबसे पहले ही चीज़ क्या है, की को सेलेक्ट करो, किस की में सॉन्ग बनाना चाहते हो। नहीं समझ में आती तो पहले कोड्स वोड्स बना लो और उसके हिसाब से आइडेंटिफाई करो कौन सी की में चल रहे हो, कौन सी की पसंद आई, फिर उसमें सारा कार्यक्रम करना पड़ेगा। हिप हॉप म्यूजिक बना रहे हो तो उससे पहले ड्रम भी बना सकते हो, और ड्रम्स में वही होता है अपना किक, बेस, हाई हैट और स्नेयर। और बेस में जो होता है वो एटोएट बेस होती है और पंची एकदम ड्रम बनाने पड़ते हैं। और ग्रूव जो है वो तो हिप हॉप का आपको पता ही है, अलग अलग टाइप के ग्रूव होते हैं, जितने हिप हॉप सॉन्ग सुनोगे उतनी अच्छी बात है। आप बोलोगे साहब हमारे दिमाग में ड्रम पैटर्न नहीं आता कि ड्रम को कैसे बनाया जाए, किक कहाँ पे लगाएं, स्नेयर कहाँ पे लगाएं, हाई हैट कहाँ पे लगाएं। तो टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, कोई तो कोई गाना होगा हिप हॉप का जो तुम्हें पसंद होगा खूब ज़्यादा होगा, कोई ना कोई, उसका ग्रूव है ना, उसको कॉपी पेस्ट कर दो। इसको नकल या चोरी नहीं बोलते हैं, इसको बोलते हैं हेल्प लेना किसी दूसरे से जिसको आता है, वो तुमको सिखाएगा। तो उस गाने को उठा के लाओ, उसका टेम्पो आइडेंटिफाई करो, FL Studio में टेम्पो जो है सर्च करने का ऑप्शन आता है और उसका डिट्टो ड्रम पैटर्न कॉपी कर लो, कैसे बज रहा है सुनो और अपने स्टेप सीक्वेंसर में उसको लगा लो। और उसका टेम्पो भी पूरा पूरा डिट्टो कॉपी कर सकते हो और उसका स्ट्रक्चर भी, उस सॉन्ग का स्ट्रक्चर भी कॉपी कर सकते हो कि कहाँ पे इसने वर्स डाली, कहाँ पे इसने कोरस डाली, कहाँ पे इसने ड्रम को रोका है, कहाँ पे इसने गिटार डाली, कहाँ पे इसने बेस डाली, कहाँ पे इसने लीड्स डाले, कहाँ पे इसने वोकल को डिस्टॉर्ट किया है, कहाँ पे इसने वोकल में रिवर्ब डिले डाला है, कहाँ पे क्या किया, वो सारा का सारा स्ट्रक्चर भी कॉपी कर सकते हो। क्योंकि उसको कॉपी नहीं कहा जाता। कॉपी किसे कहा जाता है कि तुम किसी सॉन्ग की मेलोडी को अगर कॉपी कर लो ना, मेलोडी को, वो कॉपी है, बाकी कुछ भी कॉपी कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, कोई भी नहीं, सब करते हैं। बॉलीवुड में तो भरी पड़ी है भाई कॉपी, कितने गानों की तुम्हें दिखाऊं, बहुत भरी पड़ी है।
तो वहाँ से स्ट्रक्चर को समझ सकते हो किसी भी सॉन्ग के को। तुमको बहुत फेवरेट सॉन्ग है उसको लाओ, डालो उसको अपने FL Studio में, टेम्पो उसके हिसाब से सेट करो और देखो भाई ये कहाँ से स्टार्ट हो रहा है, ये कैसे स्टार्ट हो रहा है, कितने बार तक इसका इंट्रो है, उसके बाद में कितने बार में कोरस है, कितने बार में इसका वर्स है, कितने बार में इसका ब्रिज है, इसका ड्रम पैटर्न कैसा है, ये हाई एट को किस तरीके से चला रहा है, भाई हाई एट सिंपल हाई एट है या फिर हाई एट के रोल डाले में, क्या हाई एट में डिस्टोर्शन डाला हुआ है, क्या वोकल में डिस्टोर्शन डाला हुआ है, इसका बेस जो है वो डिस्टोर्टेड है या कैसा है, बेस लाउड है या किक लाउड है, मुझे क्या सुनाई दे रहा है, समझने की कोशिश करो, एनालिसिस करना पड़ेगा। कोई डॉक्टर बनता है तो ऐसे नहीं बन जाता कि भाई ले तू पढ़ ले डॉक्टरी वाली कॉलेज में, तेरे को डॉक्टर का सर्टिफिकेट दे दिया, ऐसे नहीं बनेगा भाई मेरे। उसके सामने एक मरा हुआ आदमी डाला जाता है, उसको बोला जाता है भाई इसको फाड़, इसको चीर और इसके अंदर देख क्या क्या है। तो वैसे ही तुम्हें भी एक उठा के लाना पड़ेगा गाना, उसको फाड़ना पड़ेगा, किसी का भी उठा लाओ गाना जो तुम्हें पसंद हो, और उसको फाड़ना पड़ेगा, चीरना पड़ेगा, समझना पड़ेगा कि कहाँ कहाँ क्या क्या आ रहा है अपने FL Studio में, उसके हिसाब से टप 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 लगा के उनको मार्क करो कि भाई यहाँ पे ये, यहाँ पे ये। तो उस इस, इस तरीके से स्ट्रक्चर और ड्रम बीट, ड्रम पैटर्न सब समझ में आ जाएंगे। तो वहाँ से अपने गाने का ड्रम पैटर्न चालू करो और उस गाने की कॉर्ड्स भी तुम कॉपी कर सकते हो। कॉर्ड्स को कॉपी करने के लिए थोड़ा सा अगर डायरेक्ट करना चाहते हो, थोड़ा बहुत ना नॉलेज होना जरूरी है म्यूजिक थ्योरी का, क्योंकि कॉर्ड समझ में नहीं आती। लेकिन फिर भी अगर कोई पॉपुलर सॉन्ग है तो गूगल पे जाके सर्च करोगे ना कि सॉन्ग का नाम लिखो, उसके आगे कॉर्ड्स लिखोगे ना कॉर्ड्स, तो वो गूगल पे बता दिया कौन कौन से नोट्स इसमें काम में लिए हुए, तो वो भी कर सकते हो। मेलोडी कॉपी मत करना, कॉर्ड्स कर सकते हो कॉपी, ड्रम भी कॉपी कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। स्टार्ट करो, कोई भी इसमें वो नहीं है, क्योंकि स्टार्टिंग में आदमी आदमी में इंस्पिरेशन नहीं आता है, मुझे भी नहीं आता था। अभी मैं ड्रम वम सब अपने आप बना सकता हूँ क्योंकि मुझे पता है, इतने सारे बना लिए कि वो बैठ जाता है दिमाग कि ये वाला सेट होगा, ये वाला नहीं होगा। लेकिन तुमको अगर कोई गाना पसंद है और तुम स्टार्ट कर रहे हो, उस गाने के कॉपी करो, कोई दिक्कत नहीं है, कोई भी दिक्कत नहीं है। कर लिया, ड्रम बना लिए, कॉर्ड्स बना ली, बना ली। मिक्सिंग विक्सिंग को भूल जाओ, अभी मिक्सिंग पे ध्यान नहीं देना, दिमाग में भी नहीं लाना, बकवास साउंड आ रहा है करने दो, लेकिन साउंड आ रहा है, सिर्फ ये ध्यान रखो साउंड आ रहा है। बेस लगा ली, ड्रम लगा लिया, किक लगा लिया, जो है हाई एट लगा ली, कॉर्ड्स लगा ली और एट एट भी सेट कर दिए, कर दिए। अब उसको सारे को कर लो सेट, मतलब जितने भी इंस्ट्रूमेंट तुम लगाना चाहते हो, जो भी तुम्हें पसंद आए अलग अलग इंस्ट्रूमेंट को चेक करो। भाई साहब लोगों को डर लगता है भाई, लोग जो है करते नहीं अलग चीज़ को ट्राई। मैंने कुछ अगर किसी वीडियो में कुछ बताया तो उसी को करते रहोगे, उसको मत करो भाई। और भी बहुत सारे इंस्ट्रूमेंट दिए मैं FL Studio में, ट्राई करो। ऐसा नहीं है कि कोई पुराना इंस्ट्रूमेंट है वो काम नहीं करेगा, हो सकता है काम कर जाए। अलग अलग चीज़ों को डाल के देखो कौन सी अच्छी साउंड करिए, उनको सबको सेट करो। उसके बाद में जब सब कुछ सेट कर लोगे, उसके बाद में आता है नंबर किस चीज़ का, उसके बाद नंबर आता है गेन स्टेजिंग का। और गेन स्टेजिंग में मैंने वीडियो बनाई हुई है, तुम लिखोगे gain staging Jeetu beats, gain staging Jeetu beats, search जाके गूगल पे, तो वो सीधा सीधा आ जाएगा। तो इस तरीके से अब तुम बोलते हो भाई लिंक डाल दो भाई, मुझे भी मतलब मैं भूल जाता हूँ ना, तो तुम डायरेक्ट सर्च कर लिया करो। मैंने अगर किसी चीज़ पे बोला ना कि मैंने वीडियो बनाई हुई है, तो उस चीज़ का नाम लिखो, उसके आगे jeetu beats लिखो, तो वो मिल जाएगी वीडियो। तो गेन स्टेजिंग देख लो, गेन स्टेजिंग कर ली। उसके बाद में मिक्सिंग पे आओ, मिक्सिंग पे मैंने वीडियो बनाई हुई है, लिख दो mixing how to mix in FL Studio Jeetu beats, तो भाई वो वीडियो भी आ जाएगी। मिक्सिंग पे मैंने वीडियो बनाई। मिक्सिंग में क्या होता है कि गेन स्टेजिंग में तो हमने किया कि भाई बहुत सारे हमने इंस्ट्रूमेंट डाल दिए, ठीक है, उनकी खूब लाउड आवाज़ आएगी तो फटेगी। अब कई लोग पूछते हैं मुझे ये क्वेश्चन, मैं आज इस पूरी प्रोसेस इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि कई लोग मुझे पूछते हैं कि साहब हम जो है गाना बनाते हैं उसमें हमारी वोकल तो बहुत लाउड होती नहीं, हमारी वोकल की तो आवाज़ ही नहीं सुनाई देती, बड़ा धीरे आवाज़ आती है, या फिर हमारे बाकी इंस्ट्रूमेंट बहुत लाउड हो जाते हैं, हमारा सॉन्ग एक्सपोर्ट करने के बाद फटने लग जाता है, ऐसे डिस्टोर्शन आता है। क्यों आता है? क्योंकि तुमने गेन स्टेजिंग नहीं की भाई, तुमको ये पूरी प्रोसेस नहीं पता, ये पूरी ओवरऑल पिक्चर तुम्हारे दिमाग में नहीं है, इसीलिए तुम गलत गलत काम किए जा रहे हो।
आवाज़ को बाद में बढ़ाया जा सकता है, लेकिन कई लोगों के दिमाग में ये बात नहीं है क्योंकि उनको पता नहीं है, इसलिए वो शुरू से ही बढ़ा के रखते हैं और वो सारी आवाज़ें मिलके फट जाती है, डिस्टॉर्ट हो जाती है। इसलिए गेन स्टेजिंग सबसे ज़रूरी है, कम से कम आवाज़ रखो। आजकल हर आवाज़ जो है हाई क्वालिटी आती है, सैंपल डाउनलोड करोगे, इंस्ट्रूमेंट, वीएसटी, सिंथ सब में हाई क्वालिटी साउंड आते हैं जिनको बाद में बढ़ाया जा सकता है। अपने माइक्रोफोन से अपने वोकल भी रिकॉर्ड करते हो, अगर वो भी लो वॉल्यूम पे रिकॉर्ड है उनको भी बढ़ाया जा सकता है, समझ लो। अगर अच्छी जगह पे अकाउस्टिक ट्रीटमेंट करके अच्छे माइक्रोफोन से करोगे तो। तो धीरे आवाज़ का टेंशन मतलब वो लास्ट में मास्टरिंग में बढ़ जाएगी। अभी क्या किया हमने, गेन स्टेजिंग करने और हमने मिक्सिंग की, ठीक है। मिक्सिंग करने के बाद में मेरे भाई मिक्सिंग में पूरी वीडियो बनाई मैंने, वो आराम से देखो। मैं ये क्यों बता रहा हूँ भाई, स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस तुमको बता रहे तुमको कब क्या देखना है क्या करना है। अब मिक्सिंग कर ली, मिक्सिंग हो गई, उसके बाद में स्ट्रक्चरिंग कैसे करेंगे तो मैंने बताया तुम्हारा जो फेवरेट गाना है उसके हिसाब से अपने बीट को भी स्ट्रक्चर कर दो। कहाँ पे वो जो है ड्रम को डाल रहा है, कहाँ पे उसके ड्रम हट रहे हैं, कहाँ पे उसकी जो मेलोडी बज रही है, कहाँ पे उसका पियानो बज रहा है, कहाँ पे उसकी कॉर्ड्स बज रही है, कहाँ पे उसका एटो एट आ रहा है, कहाँ पे जा रहा है, कहाँ पे हाई एट आ रही है, कहाँ पे जा रही है, वो सारा उसका गाने को सुनो और वैसे वैसे सेट कर लो। क्योंकि हर गाना स्ट्रक्चर में बनता है, मैंने तुमको बताया था, और वो भी स्ट्रक्चर में बना होगा जो भी तुम्हारा फेवरेट गाना होगा, तो वो हर बार यानी चार बार का मान लो उसने इंट्रो दे दिया, आठ बार की वर्स दे दी, ऐसे होगा। तुमको भी वैसे ही टेम्पो सेट करके अपने गाने को सेट कर लेना है। अच्छा, अब मिक्सिंग का मैंने बता दिया, सब होगा। अब भाई जो लास्ट में आएगी वो आएगी मास्टरिंग, और मास्टरिंग पे भी मैंने वीडियो बनाई है, लिख दो mastering in FL studio Jeetu beats, वो भी आ जाएगी। और मास्टरिंग में होता क्या है, ओवरऑल लेवल को गान, उसकी वॉल्यूम को बढ़ाया जाता है ताकि वो कॉमर्शियल लेवल पे आ सके। देखो मास्टरिंग को कई लोग बहुत गलत तरीके से समझते हैं कि वो सोचते हैं कि मिक्सिंग हमारी ठीक नहीं है, कोई बात नहीं, मास्टरिंग में मस्त काम हो जाएगा, मास्टरिंग में कोई जादू हो जाएगा। कोई जादू नहीं होता भाई, मास्टरिंग में कोई जादू नहीं होता। कोई अगर बोलता है जादू होता है तो वो बेवकूफ़ बनाता है। काम होता है मिक्सिंग पे। अगर मिक्सिंग में अच्छा साउंड नहीं हो रहा है ना तो मास्टरिंग में भी अच्छा साउंड नहीं आएगा, थोड़ा सा फर्क आ सकता है, ज़्यादा नहीं आएगा। तो मिक्सिंग बढ़िया करने की कोशिश करो, मास्टरिंग बाद की बात है, मास्टरिंग एकदम बाद की बात है। मास्टरिंग तुम्हारे मिक्स को साउंड बढ़िया नहीं कराएगी, साउंड तो तुमको खुद को ही कराना पड़ेगा, झक मरा के कराना पड़ेगा, पचना पड़ेगा भाई, उसके साथ माथा फोड़ी करनी पड़ेगी, तब आएगी ना वो चीज़, तब पता चलेगी ना कि हाँ मैं ये कर रहा था तब बुरा था, ये कर रहा तो अच्छा है। तो उस पर लगाओ टाइम भाई। अब लोगों को क्या चक्कर, लोगों को समस्या ये है कि लोगों को हर काम मतलब कुछ नहीं हो रहा तो एक वीडियो में बता दो भाई, एक वीडियो में नहीं होता, पूरी प्रोसेस जो मैंने अभी तक इतनी प्रोसेस बताई ना सारी समझनी पड़ेगी कि भाई ऐसे होता है। फिर इसमें ये स्टेप आती है, फिर उन स्टेपों की आप वीडियो देखो और उन स्टेपों को और समझने की कोशिश करो, जिसमें कंप्रेशन हो गया, ईक्यू हो गया, रिवर्ब, डिले, कैसे काम में लेना, कहाँ लेना, क्यों लेना है, वो सब पता होगा ना, तब म्यूजिक प्रोड्यूसर बनोगे भाई। अब लोगों के ये पेशेंस है ही नहीं, लोग क्या चाहते हैं कि भाई मुझे एक वीडियो दिख जाए उससे मैं गाने बना लूँ, ऐसे नहीं बनती भाई मेरे, पूरी प्रोसेस फॉलो करनी ही पड़ेगी। अब कई लोग बोलते हैं जो कि वोकल जो है हमारे रिकॉर्ड करते हैं माइक्रोफोन से, तो उसकी आवाज़ धीरे रिकॉर्ड होती है, तो हम उसको ज़्यादा खोल देते हैं वो फट जाती है। भाई तुम्हें ज़्यादा करने की ज़रूरत क्यों है, तुम धीरे में ही रिकॉर्ड करो ना, बाकी जो इंस्ट्रूमेंट है उनकी भी आवाज़ धीरे कर लो, तो तुम्हारे वोकल की धीरे है तो उनकी आवाज़ उससे थोड़ी और ज़्यादा धीरे कर लो, तो तुम्हें वोकल सुनने लग जाएगा। अब वो करते क्या है, क्यों उनकी समस्या है, बाकी इंस्ट्रूमेंट तो फुल वॉल्यूम पर रहते हैं, मैंने जो गेन स्टेजिंग बताया वो नहीं करते, बाकी इंस्ट्रूमेंट फुल वॉल्यूम पर रहेंगे, वोकल धीरे रिकॉर्ड होएगा तो वो सुनेगा नहीं, फिर वो उसको सुनने के लिए और ज़्यादा खोलेंगे तो फिर वो डिस्टॉर्शन हो जाएगा क्योंकि वो क्लिप हो जाएगा। तो भाई बाकी इंस्ट्रूमेंट को नीचे कर लो, वोकल सुनने लग जाएगा अपने आप। फिर लास्ट में मास्टरिंग के टाइम पर सबकी आवाज़ बढ़ जाएगी एक साथ, मिक्सिंग करने के बाद मास्टरिंग भी तो करोगे ना, तो ये प्रोसेस दिमाग में होगी तभी तो समझ में आएगा ना कि तुम गलत नहीं कर रहे हो, तुम चल रहे हो अपने ट्रैक पर चलो।
पर नहीं भाई वो खोल दिया और खोल के ऐसी कर दी पूरे वोकल की। तो ऐसा नहीं करना भाई मेरे। तो मैंने पूरी प्रोसेस बता दी और मेरे ख्याल से अब दिमाग में कुछ बैठा भी होगा कि ऐसे ऐसे होता है, ऐसे ऐसे करना पड़ता है। सीधा ही जो है ना स्टार्ट करते ही ऐसे बढ़िया साउंड नहीं आता। स्टार्टिंग में तो एकदम रफ बनता है, ऐसे डाल दो हर कोई इंस्ट्रूमेंट, फिर गेन स्टेजिंग के बाद मिक्सिंग होती है, उसके बाद थोड़ा बहुत साउंड ऐसे लगता है कि हाँ ठीक आ रहा है। और फिर मिक्सिंग में और ट्विक भी करने पड़ सकते हैं बाद में, जैसे जैसे कुछ भी मान लो लगा कि भाई ये ठीक नहीं सुनाई दिया और बदल दूँ, तो ऐसे होता है भाई मेरे, हर सॉन्ग ऐसे बनता है। तो ये प्रोसेस को भाई फॉलो करना पड़ेगा और तभी जाके एक मस्त साउंड करने वाला सॉन्ग बना पाओगे। और प्रोसेस में जो स्टेप्स बताएं उनको तुम वीडियो देखो, मेरी देखो, किसी और की देखो, किसी की भी देखो, मुझे फर्क नहीं पड़ता, पर सीखो मेरे भाइयों। और सीखने के लिए कि थोड़ा सा डायरेक्शन चाहिए, डायरेक्शन मैंने आज इस वीडियो में देने की कोशिश की है। तो भाई लोग वीडियो पसंद आया लाइक करना, शेयर करना सबके साथ में, और सब्सक्राइब नहीं किया तो भाई किसका किसका वेट कर रहे हो, हैं? कर दो भाई। मैं हूं तुम्हारा भाई जीतू और तुम सब देख रहे हो jeetu beats, और जैसा मैं कहता हूं कि बीट बनाते रहो और मजे करते रहो। चलता हूँ।